हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दोस्तों दो बहुत ही कमाल के बजट स्मार्टफोन्स। एक तो मोटो का G34 5G है और दूसरा है दोस्तों रियलमी का C65 5G। Moto G34 आपको मिलता है दोस्तों ग्यारह हज़ार का, Realme C65 मिलता है दोस्तों आपको बारह हज़ार के आसपास। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा, अगर आप अपने लिए जो है एक बजट फ़ोन लेने की सोच रहे हैं तो आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। चलिए देखते हैं दोस्तों आपको Moto G34 के साथ ग्यारह हज़ार में क्या क्या मिलता है। तो अनबॉक्स करते ही सबसे पहले फ़ोन मिल जाता है रैपर के अंदर, इसके बाद कुछ यूज़र मैनुअल है और फिर दिए गए हैं दोस्तों आपको ये ब्लैक कलर में एक टाइप सी केबल। केबल की जो क्वालिटी है वो आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी की केबल दी गई है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये ब्लैक कलर में एक चार्जर, जो कि आपको मिलता है दोस्तों ट्वेंटी what का चार्जर। तो चार्जर आपको फास्ट मिल जाता है, बाकी बीस वॉट का अगर और ज़्यादा बेटर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये सब बॉक्स के कंटेंट्स आपको मिलते हैं दोस्तों Moto G34 5G के साथ। देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स काफ़ी आपको नॉर्मल टाइप के मिलते हैं। चलिए देखते हैं अगर आप Realme C65 खरीदते हैं एक आध हज़ार रुपये ज़्यादा खर्च करके तो इसके साथ क्या क्या मिलता है। तो फ़र्क ये है दोस्तों, इसके साथ आपको पहले जो यूज़र मैनुअल के बाद कवर दिया गया है जो कि आपको Moto G34 के साथ नहीं मिलता, तो इसके साथ कवर मिल जाता है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद फ़ोन मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। टाइप सी केबल दी गई है दोस्तों, लेंथ और क्वालिटी केबल की काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और इसके बाद दोस्तों लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर में एक पंद्रह वॉट का चार्जर। तो चार्जर इसके साथ भी जो है फास्ट तो मिलता है, लेकिन इसके साथ भी पंद्रह वॉट का दिया गया है, उसके साथ बीस वॉट का है और मोटो का प्राइस भी एक हज़ार कम है। तो इस चीज़ में देखा जाए तो Moto G34 फिर भी Realme C65 से बॉक्स के कंटेंट्स में ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि एक तो उसका प्राइस कम है, दूसरा चार्जर इससे और ज़्यादा बेटर मिल जाता है उसके साथ। तो बॉक्स के कंटेंट्स में तो Moto G34 ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। इन दोनों फोन्स के अंदर आपको डिज़ाइन किसके अंदर ज़्यादा अच्छा मिलता है। तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको दोस्तों जो डिज़ाइन दिया गया है, Realme C65 के अंदर आपको ग्रीन कलर इस तरीके से मिल जाता है और Moto G34 का भी ये ग्रीन टाइप का ही कलर है। इन दोनों फोन्स के अंदर आपको दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी मिलती है, Realme C65 में प्लास्टिक के टाइप की मिलती है और Moto G34 के अंदर आपको वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है दोस्तों Moto G34 की आपको थोड़ी और ज़्यादा बेटर मिल जाती है। इसके अंदर आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन अगर आपको शाइनी फ़ोन पसंद है जो चमके धमके ज़्यादा, तो वो चीज़ आपको Realme C65 के अंदर ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है दोस्तों। अगर आपको लुक वाइज डिज़ाइन बढ़िया चाहिए तो Realme C65 बढ़िया है, और अगर आपको क्वालिटी डिज़ाइन की बढ़िया चाहिए, जैसे आपको स्क्रैचेस वगैरह की प्रॉब्लम ना हो, फिंगरप्रिंट्स वगैरह की प्रॉब्लम ना हो, तो वो चीज़ आपको Moto G34 के अंदर ज़्यादा बेटर देखने को मिलती है। तो डिज़ाइन की क्वालिटी में Moto G34 ज़्यादा बढ़िया है और Realme C65 दोस्तों लुक वाइज डिज़ाइन में ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। बाकी आपको जो है ना इन दोनों में पसंद कौन सा आया आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आपको डिज़ाइन जो है इन दोनों फोन्स में फिर भी किसका ज़्यादा बढ़िया लगा। चलिए दोनों फोन्स को ऑन कर लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसके अंदर ज़्यादा बेटर आपको मिलती है, डिस्प्ले के कलर्स किसमें ज़्यादा अच्छे हैं।
तो इन दोनों फोन्स के अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले मिलती है, जो कि एक I P S H D plus display है। तो ये चीज़ आपको दोनों के अंदर एक जैसे टाइप के देखने को मिल जाती है दोस्तों। Full H D plus display तो दोनों में से आपको किसी के अंदर भी नहीं दी गई। तो ये चीज़ दोनों के अंदर मुझे काफ़ी एवरेज लगी। ग्यारह बारह हज़ार के दोनों स्मार्टफोन्स हैं, लेकिन दोनों के अंदर आपको full H D plus display नहीं मिलती, तो दोनों के अंदर आपको ये कमी देखने को मिलती है। बाकी डिस्प्ले के अंदर आपको यूजर इंटरफेस कैसा मिलता है, कुछ इस तरीके से मिल जाता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाएंगी। तो चलाने में दोस्तों दोनों ही स्मार्टफोन्स आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं, लेकिन मोटो जी थर्टी फोर और भी ज़्यादा बढ़िया है, क्योंकि इसके अंदर आपको फालतू की एप्लीकेशंस नहीं मिलती, तो आपको एड्स वगैरह की झंझट नहीं होगी दोस्तों इसके अंदर मोटो जी थर्टी फोर में। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको ज़्यादा बेटर मिल जाती है, फालतू की एप्लीकेशंस नहीं है, एड्स की बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है। और डिस्प्ले के अंदर आपको जो रिफ्रेश रेट मिलता है दोनों ही के अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मिल जाता है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज। तो स्मूथनेस तो आपको दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया दी गई है, एक्सपीरियंस दोनों के अंदर आपको यूज़ करने का काफ़ी स्मूथ मिल जाएगा। लेकिन फिर भी यूआई की वजह से दोस्तों मोटो जी थर्टी फोर थोड़ा और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है। इसके अंदर आपको फालतू की एप्लीकेशंस नहीं मिलती, तो उससे आपका एक्सपीरियंस और भी ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा और ज़्यादा फास्ट वर्क करता ही है। इसके अलावा दोस्तों इन दोनों फोन्स के अंदर डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो किसमें ज़्यादा अच्छी है, तो वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। तो दोनों के अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है। एजिस बेजल्स दोनों की डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी कम मिल जाते हैं और जो डिस्प्ले की क्वालिटी है, जो कलर्स हैं, ब्राइटनेस है, दोनों ही की डिस्प्ले के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दिए गए हैं। थोड़ा मोटो जी थर्टी फोर की डिस्प्ले जो है ना थोड़ी सी क्वालिटी में और ज़्यादा बेटर लग रही है। बाकी आपको बहुत बड़ा मेजर फर्क तो नहीं मिलता, फिर भी डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे मोटो जी थर्टी फोर की कम रेट में ज़्यादा बढ़िया लगी। एक तो इसका प्राइस कम है और दूसरा इसके अंदर आपको क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिल जाती है। Realme C65 की तरीके से थोड़ी और ज़्यादा बेटर ही है, प्राइस कम है, सबसे मेन चीज़ ये है। लेफ्ट साइड से देखेंगे तो रियलमी में यहाँ पे प्लेन डिजाइन मिलता है, मोटो जी थर्टी फोर में जो है लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे दी गई है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको जो है charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों फोन्स के अंदर। दोनों स्मार्टफोन्स आपको फाइव जी मिलते हैं, ये चीज़ दोनों के अंदर काफ़ी बढ़िया है। साइड में आप देखेंगे दोस्तों तो वॉल्यूम के बटन और पावर के बटन दिए गए हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर दोस्तों दोनों में साइड में मिलता है पावर के बटन के अंदर, तो ये चीज़ भी आपको दोनों में सेम टाइप की मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको जो है दोस्तों नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है दोनों के अंदर। सिम की ट्रे Realme C65 में ऊपर की तरफ है, मोटो में लेफ्ट साइड पर। इन दोनों फोन्स में दोस्तों आपको जो रैम और स्टोरेज मिलती है उसके बारे में बात करें तो Realme C65 में छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है बारह हज़ार के आसपास, और मोटो जी थर्टी फोर में चार जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज मिलती है। तो दो जी बी रैम रियलमी के अंदर ज़्यादा है, लेकिन बारह हज़ार में मोटो जी थर्टी फोर भी आता है दोस्तों दूसरा वेरियंट, उसके अंदर आपको आठ जी बी रैम मिल जाएगी। तो रैम और स्टोरेज के हिसाब से दोस्तों देखा जाए तो दोनों स्मार्टफोन सही हैं। मोटो फिर भी मुझे ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगा इस चीज़ को लेकर, क्योंकि अगर आप इसका आठ एक सौ अट्ठाईस वेरिएंट खरीद लेंगे तो वो बारह हज़ार का पड़ेगा रियलमी के बराबर ही, और दो जी बी रैम और ज़्यादा मिल जाएगी। एंड्रॉइड का दोनों के अंदर आपको फोर्टीन वर्जन मिलता है। और जो है दोस्तों इन दोनों फोन्स को मैं एक साथ रीस्टार्ट कर रहा हूँ ताकि जो है परफॉर्मेंस के बारे में बात करी जाए। इन दोनों फोन्स में आपको स्पीड वगैरह को लेकर कौन सा फोन ज़्यादा बढ़िया मिलता है। इतने बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो दोनों फोन्स के अंदर आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दी गई है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से आपको इन दोनों के अंदर मिल जाएगा। तो ये चीज़ दोनों के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। बैटरी दोनों के अंदर आपको काफ़ी अच्छी दी गई है और चार्जर वैसे थोड़ा ज़्यादा फास्ट आपको मिलता है मोटो के साथ। रीस्टार्ट टेस्ट में देखते हैं दोस्तों कौन सा फोन जो है ज़्यादा फास्ट वर्क करता है। Realme C65 के अंदर आपको मीडियाटेक का डायमेंसिटी सिक्सटी थ्री हंड्रेड प्रोसेसर मिलता है। मोटो जी थर्टी फोर के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट के अंदर इन दोनों फोन्स में जो विनर है वो है Moto G34, ये ज़्यादा जल्दी ऑन हो चुका है। हालांकि इसके अंदर रैम भी कम है, ये जो है दोस्तों छोटा वेरिएंट है Realme C65 के आगे ये छः एक सौ अट्ठाईस है, ये चार एक सौ अट्ठाईस। तो आपको जो दोस्तों स्पीड वगैरह Moto G34 के अंदर काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। C65 भी बढ़िया है दोस्तों, इसके अंदर भी आपको जो है परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाएगी, प्रोसेसर इसमें भी बढ़िया दिया गया है। बाकी कम रेट के अंदर अगर आपको जो है ना परफॉर्मेंस बढ़िया चाहिए तो आप जो है Moto G34 भी के लिए इसके लिए भी जा सकते हैं, पैसे भी आपके बच जाएंगे, परफॉर्मेंस इसमें भी बढ़िया मिल जाएगी। बाकी अगर आपको परफॉर्मेंस के हिसाब से इन दोनों में से कोई सा एक चूज़ करना हो तो दोनों स्मार्टफोन्स दोस्तों आपको सही मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों दोनों के अंदर आपको 50 एमबी का मेन कैमरा दिया गया है बैक साइड पर, लेकिन कैमरे की परफॉर्मेंस मोटोरोला की ज़्यादा बढ़िया रियलमी से, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है दोस्तों Realme C65 के कंपैरिजन में। तो ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए। देखिए दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन्स के अंदर आपको जो Features मिलते हैं ना लगभग एक जैसे टाइप के देखने को मिल जाते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन्स क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया है। Realme C65 फिर भी आपके लिए ना बढ़िया रहेगा अगर आपको जो है डिज़ाइन देखने में फ़ोन में ज़्यादा बढ़िया चाहिए, डिज़ाइन आपको डिज़ाइन वाइज फ़ोन बढ़िया चाहिए तो आप रियलमी ले सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको जो है मतलब कैमरा तो इसके अंदर इतना ज़्यादा खास नहीं मिलता, मोटो के अंदर ही बढ़िया कैमरा है कम रेट में। परफॉर्मेंस अगर आपको बढ़िया चाहिए तो भी आप Realme C65 ले सकते हैं, परफॉर्मेंस में ये भी सही है। तो मतलब बढ़िया डिज़ाइन की वजह से आप C65 खरीद सकते हैं। परफॉर्मेंस और बैटरी इसमें भी अच्छी दी गई है, स्टोरेज भी सही है। बाकी दोस्तों अगर आपको अपने पैसे बचाने हैं ना तो आपको कम रेट में Moto G34 फिर भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। Moto G34 की सबसे बड़ी खूबी यही है इसका प्राइस कम है दोस्तों, दस मतलब ग्यारह हज़ार में आपको ये मिल जाएगा। और इसके अंदर आपको जो है कैमरा ज़्यादा बेटर मिल जाता है, यूआई ज़्यादा बेटर है इसका, चार्जर ज़्यादा फास्ट है। तो क्वालिटी वाइज देखा जाए तो थोड़ा सा ज़्यादा बेटर मुझे Moto G34 लगा। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको इन दोनों में पसंद कौन सा है कौन सा नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए Whatsapp पर, फेसबुक पर। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।